हालो फ्रेंज आप सभी को मेरा नमस्कार आज हम लड्डू बनाने चल रहे हैं यह हमने जीरो साइच का दाना लिया है यह हमारा दाना 200 ग्राम है और इधर हम 500 ग्राम चीनी लिये हैं इसका चल रहे हैं चासनी बनाने लड्डू बनाएंगे दाना 200 ग्राम चीनी डाल रहे हैं और एक लिए समिस में पानी डाले हैं यह व्याहरा चीनी पाहले त्यार करेंगे यह हमारी चासनी बन रही है तो इसमें जो गंदगी होती है चीनी में आफका उपर अगई इसको इस तरह से निकाल लेते हैं हम यह हमारी चासनी बन रही है देख लीजिए यह हलका हलका चीपक रहा है रीस को हमको और पकाना है पाच मिनकता इसके बाद हम बनाएंगे इसके अभी हम आधा नीगु काल रहे हैं तकी लड्र्चु बनने शुपक चाल को आधा नीबू कर रहे हां इसमें दाना डाल से मादा ड। इसको धीरे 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 हम पका कैंगे तभी हमारा सिरा सोखंगा तो इसको इस तरह से भीओ पका रहे हैं यह देखिए इसकोम पका रहे हैं अभी हमारा सीड़ा जो है पिया नहीं है तोड़ा और फूलाएगा तक इसकोम पका लेते हैं और गाढ़ा भी हो जाएगा तब तारेंगे फ्रेप में ठंडा होने की इस तरह सिसकोम रख दिये हैं उतार के ठंडा हो रहा है भी धीरे-धीर हमारा सीड़ा जो है सोखेगा देख लीजिए एक बंसे गाहा हो गया है वे धीरे-धीरे चलाते रहेंगे तो सोख लेगा तब हम बनाएंगे इसको इसमें हम यह लड़ू वाला कलर होता है यलो कलर इसको हम डाल दिये थे अब इसमें हम खरगुजाग भीया डाल दे रहे ह इसको भी थालिन निकाल देते हैं और ठंडा हो जाए हमारा तब बनेगा सूख गया है यह हम प्लेट में इस तरह निकाल देख रहे हैं यह देखिए हमारा कितना अच्छा लग रहा है अब यह ठंडा हो जाए तब हम बनाते हैं इसको कि यह हाथ में हल्का संदेशी घी लगाए हैं यह इस तरह से बना रहे हैं यह हमारा दाना ठंडा हो गया है कि यह इस तरीके से हमारा लट्टू बन रहा है इस पर हम सजाने के लिए खरभूजा का भीया भी लगा दे रहे हैं ताकि देखने में हमारा बन रहा है घर पर ही हमारा लट्टू बन के तयार हो गया है आप लोग बताईएगा कैसा बना है कैसा नहीं और आप लोग का हमारा तरीका पसंद आया है तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा प्लीज दोस्तों धुन्यवान